हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से अपने फ़ोन में या फ़ोन से कंप्यूटर लैपटॉप में डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी विदाउट वायर के, यानी वायरलेस कैसे आप डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आज की ये वीडियो हमारी इसी टॉपिक पर है कि कैसे आप वायरलेस अपने फ़ोन से कंप्यूटर में या कंप्यूटर से अपने फ़ोन में डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो डेटा ट्रांसफ़र आप वायरलेस एक तो ब्लूटूथ के थ्रू कर सकते हैं। ब्लूटूथ में क्या होता है, आपका स्पीड थोड़ी कम आती है, तो स्पीड कम होने की वजह से आपका डेटा आपको टाइम लगता है, टाइम स्पेंड होता है। तो आज जो तरीका बताने वाला हूँ, हाई स्पीड से आप डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में जाना है। मोबाइल में आपको अपने प्ले स्टोर के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है वाईफाई एफटीपी सर्वर। इसको सर्च करने के बाद आपको जो पहली ऐप आएगी इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल थोड़ा टाइम लगता है। तो देखिए दोस्तों, मेरी ऐप्स इंस्टॉल हो गई है। ऐप इंस्टॉल होने के बाद आपको वाईफाई या अपना डेटा को ऑफ कर देना है और फिर क्या करना है, आपको अपना हॉटस्पॉट ऑन कर देना है। हॉटस्पॉट ऑन करने के बाद आपको अपने कंप्यूटर पे आना है, जहाँ पे भी आपका कंप्यूटर लैपटॉप है उसमें देखिए आपको जाना है अपने वाईफाई के सेक्शन में। इसमें आपको क्या करना है, जो आपने अपना मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन किया है उससे अपने कंप्यूटर लैपटॉप को कनेक्ट कर लेना है। तो जल्दी से मैं अपने कंप्यूटर या अपने लैपटॉप को यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से। देखिए दोस्तों, दोस्तों मेरा यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है मेरा कंप्यूटर मेरे मोबाइल के हॉटस्पॉट से। अब देखिए दोस्तों, आपको डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में जाना है, जो ऐप आपने इंस्टॉल की है उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऐप को स्टार्ट करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन शो होगा सर्वर यूआरएल। इसके सामने जो भी लिंक है आपको इसको कॉपी कर लेना है या नोट डाउन कर लेना है। फिर आपको अपने कंप्यूटर पे जाना है। कंप्यूटर पे जाने के बाद आपको अपने माई कंप्यूटर पे जाना है। माई कंप्यूटर के अंदर आने के बाद आपको राइट क्लिक करना है और एक ऑप्शन सर्च करना है ऐड नेटवर्क लोकेशन। तो देखिए दोस्तों, मेरा ये विंडो 11 है, तो इसमें मेरे को ये शो मोर ऑप्शन के ऑप्शन जाके ये ऑप्शन मिलेगा। आपको विंडो 10 है तो आपका डायरेक्ट ही राइट क्लिक करने पर मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे शो मोर ऑप्शन करता हूँ तो एक ऑप्शन मिलता है मेरे का ऐड अ नेटवर्क लोकेशन। इसके ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मैं नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे पास देखिए दो विंडो ओपन होगी। यहाँ पे जो ये विंडो है कनेक्ट वो इंटरनेट, इसको आपको कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद जो आपको दूसरी विंडो मिलेगी इस पर ही आपको देखिए यहाँ पे चूज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। चूज के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपके सामने एक यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इसमें आपको जो आपका सर्वर यूआरएल है वो एज इट इज़ आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो मैं जल्दी से अपना जो यूआरएल है सर्वर का जो मेरे फ़ोन का है उसको यहाँ पे फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपसे ये नाम पूछेगा जो आप नेटवर्क यहाँ पे ऐड कर रहे हैं लोकेशन का, उसका नाम दे सकते हैं अगर इसको अनटिक करके। अदरवाइज आप इसको ऑटोमेटिकली जैसे आपके है वैसे ही आप सेव कर सकते हैं। तो मैं इसको यहाँ पे नाम नहीं दे रहा हूँ, यहाँ पे इसको टिक करके मैं यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ।
इसके बाद यहाँ पे देखिए आपके फ़ोन की जो आईपी है वो यहाँ पे शो करेगी। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देखिए आपका जो कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस, इसको आपको फिनिश कर देना है। फिनिश करने के बाद देखिए आपकी जो फाइल है मोबाइल की वो यहाँ पे शो हो जाएंगी। जो भी आपके मोबाइल के अंदर डेटा है, जितनी भी फाइल्स बनी हुई है सब यहाँ पे शो हो जाएगी। आप एक एक फाइल को यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं इजीली और उसके अंदर जाके आप कोई भी डेटा आप कॉपी कर सकते हैं अपने मोबाइल से कंप्यूटर के अंदर। तो यहाँ पे मैं कोई एक फ़ाइल अपनी कॉपी करता हूँ और अपने पिक्चर के अंदर कंप्यूटर के वहाँ पे अंदर पेस्ट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने अपनी मोबाइल से अपनी फ़ाइल एक्सेस की है अपने कंप्यूटर के अंदर, वो भी विदाउट वायर, विदाउट इंटरनेट। साथ ही मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कंप्यूटर से आपको मोबाइल में कैसे आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है। इसके लिए देखिए मैं कंप्यूटर पे एक फ़ाइल थी उसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और फिर अब जो मैंने नेटवर्क लोकेशन सेट किया है उस पर जाके सिंपल मुझको अपने इस फाइल को पेस्ट कर देना है। तो इस तरीके से आप कोई भी डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने कंप्यूटर टू मोबाइल में, मोबाइल टू कंप्यूटर में, और वो भी वायरलेस। और इसमें स्पीड भी काफ़ी अच्छी आती है। इसमें यहाँ पे देखिए आपका नेटवर्क लोकेशन आपका ऐड हो जाएगा। इस पे जाके आप कोई भी फाइल अपनी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं या फिर वहाँ से कॉपी करके अपने कंप्यूटर में पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप वायरलेस अपना डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं computer to mobile, mobile to computer. तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.